Welcome back, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Techie Birendra में। पिछले वीडियो में हमने merge sort के बारे में जाना था, समझा था। इस वीडियो में हम कोड करके देखेंगे, ठीक है। तो जैसा कि मैंने बताया था, ये बेसिकली दो प्रोसेसेस का फॉलो करते हैं। एक है कि स्प्लिटिंग फेज और दूसरा है मर्ज फेज, ठीक है। स्प्लिट फेज में क्या होता है कि ये first index based on the mid index ये स्प्लिट करता जाएगा। कब तक? जब तक ये सिंगल फॉर्म में ना आ जाए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। तो पहला एक फंक्शन क्रिएट करेंगे, पब्लिक स्टैटिक वॉइड, इसका नेम merge sort के नाम इसका देंगे। पास करेंगे हम इंट एरे जो कि अनसॉर्टेड है। हमारे start index and total element length, ठीक है। अब क्या करेंगे कि हम इस एंटायर प्रोसेस को रिकर्सिवली कॉल करेंगे ताकि ये स्प्लिट करता जाए जब तक ये सिंगल फॉर्म में नहीं आ जाता, ठीक है। तो इसके लिए हमें फर्स्ट दो कंडीशन से लिखने पड़ेंगे, एक लेफ्ट एरे के लिए, एक राइट साइड एरे के लिए, ठीक है। तो किस बेसिस पर ये स्प्लिट होगा? मिड पोजीशंस के बेसिस पर, ठीक है। ये एंटायर प्रोसेस कब तक चलेगा? जब तक हमारा start positions less than end है। जब इसके इक्वल में आ जाएगा तब हम प्रोसेस को स्टॉप करेंगे। इसके लिए हम एक कंडीशन यूज करेंगे, if start less than end then start doing split, ठीक है। तो जैसा कि हमने बताया था, फर्स्ट हमें मिड पोजीशंस का फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो मिड पोजीशंस हम फाइंड करेंगे start plus end divided by two. Mid position मिल गया। जब मिड पोजीशन मिल गया हम रिकर्सिवली इसको कॉल करेंगे फर्स्ट लेफ्ट साइड के लिए। तो लेफ्ट साइड के लिए हम क्या करेंगे, हम एरे पास करेंगे, स्टार्ट पोजीशन ज़ीरो रहेगा और एंड क्या होगा, मिड होगा, ठीक है। यह हो गया लेफ्ट साइड के लिए, बट हमें राइट साइड के लिए भी स्प्लिट करना पड़ेगा, है ना। इसके लिए हम फिर यूज़ क्या करेंगे, सेम रिकर्सिवली कॉल करेंगे, एरे पास करेंगे। यहाँ हमारा मिड पोजीशन सेवन पे है, फोर है, ठीक है। तो यहाँ जब राइट साइड में हम जब स्प्लिट करेंगे, हमारे स्टार्ट पोजीशन क्या होगा, मिड प्लस वन यहाँ से शुरू होगा, यहाँ तक खत्म होगा। तो हम क्या करेंगे, मिड प्लस वन और एंड, ये हो गया। तो ये दोनों पर्टिकुलर फंक्शंस रिकर्सिवली कॉल करेगा। वन है जो लेफ्ट साइड के लिए और ये है राइट साइड के लिए, ठीक है। तो फर्स्ट यहाँ से ये स्प्लिट होगा, ठीक है। स्प्लिट होने के बाद फिर ये फर्दर लेफ्ट में स्प्लिट होगा, ठीक है, और फिर राइट में भी स्प्लिट होगा। ये एंटायर प्रोसेस चलेगा जब तक ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होता, ठीक है।
जब एंटायर एरे स्प्लिट हो जाएगा तब हमें मर्ज करना है, ठीक है। तो हम कॉल करेंगे मर्ज फंक्शन को, और यहाँ पास करेंगे हम एरे और पास करेंगे स्टार्ट पोजीशन, मिड और एंड। अब कहे क्यों हम इसे three four elements four parameters pass कर रहे हैं यहाँ पर, तो ये इसलिए क्योंकि एरे तो हमें तो पास करनी पड़ेंगी, ठीक है ना। और स्टार्ट पोजीशंस, क्योंकि जब फर्स्ट जब एंटायर एरे जब स्प्लिट हो चुका रहेगा तो क्या होगा, ये हमारा स्टार्ट पोजीशन ज़ीरो पे रहेगा, मिड भी यही रहेगा और एंड वन रहेगा, ठीक है। तो इसीलिए हम ये पर्टिकुलर मर्ज फंक्शन को कॉल करेंगे। तो क्रिएट करेंगे ये फंक्शंस, ठीक है। चलिए समझते हैं मर्ज फंक्शन को। यहाँ हम एक वेरिएबल लेंगे आई, जो कि इनिशियलाइज करेंगे स्टार्ट पोजीशन से, जे ये इनिशियलाइज करेंगे मिड प्लस वन से, एक टेम्पोररी एरे क्रिएट करेंगे, इसका साइज एंड प्लस वन रहेगा, और एक हम पॉइंटर लेंगे टेम्पोररी एरे का इंडेक्स, ये स्टार्ट होगा स्टार्ट पोजीशन से। इसके बाद हम एक कंडीशन लिखेंगे while i less than equal to mid and j less than equal to end. If this conditions true then हम इस पर्टिकुलर जो एरे है इसके अंदर में हम बेस्ड ऑन कंपैरिजन हम वैल्यू को स्टोर करेंगे, ठीक है। तो हमारा ये अनसॉर्टेड एरे आया, ठीक है। जब ये हमारा एरे वन वन फॉर्म में स्प्लिट हो चुका है सिंगल एरे फॉर्म में, तो हमारा स्टार्ट पोजीशंस यहाँ पे रहेगा, मिड भी यहीं रहेगा, एंड वन, ठीक है। तो हम कम, हम कंपैरिजन करेंगे कि जो एरे ऑफ आई है less than J array of J है या नहीं। तो जे हमारा क्या है, mid plus one, zero plus one, one पे, तो वन पॉइंट पे यहाँ पे पॉइंट कर रहा है आई, यहाँ पॉइंट कर रहा है, ठीक है। तो इसको कंपैरिजन करेंगे, अगर बेस्ड ऑन कंपैरिजन्स अगर ओके है तब हम स्टोर करना शुरू करेंगे। कहाँ, टेम्प जो एरे है टेम्पोररी एरे इसके अंदर में, ठीक है।
तो कंडीशन क्या है, array of i less than or equal to array of j. If yes then array of i का वैल्यू हम स्टोर करेंगे, अगर नहीं तो एरे ऑफ जे का वैल्यू हम स्टोर करेंगे। कहाँ, ये पर्टिकुलर टेम्पोररी एरे के अंदर में, ठीक है। ये जब हो जाएगा तो हमारा एक ही कंडीशन सेटिस्फाई होगा एट ए टाइम। यहाँ पे हमें दो पर्टिकुलर पोजीशंस है, एक ये और ये एक ये, ठीक है। इन दोनों को हमें मर्ज करना है, ठीक है। तो फर्स्ट क्या कर रहा है कि if array of I less than equal to array of J, ठीक है, तो जो फर्स्ट पोजीशन से इसको कहाँ स्टोर कर रहे हैं, इसके फर्स्ट पोजीशन में, ठीक है। और आई का वैल्यू इंक्रीमेंट कर रहे हैं साथ साथ, जे का वैल्यू भी इंक्रीमेंट करेंगे अगर ग्रेटर है देन, ठीक है। अगर 35 इधर रहता तो 35 को हमें क्या करना है, ये वाले पोजीशंस को फर्स्ट लेकर स्टोर करना है, लेकिन 20 तो रह जाता ना, तो एट ए टाइम हम एक पर्टिकुलर वैल्यू को स्टोर कर रहे हैं, ठीक है। तो रिमेनिंग जो पर्टिकुलर वैल्यू है उसे भी स्टोर करना होगा, ठीक है। उसके लिए हम अलग कंडीशन लिखेंगे, एक फॉर लूप यूज़ करेंगे, ठीक है। इसको इनिशियलाइज करेंगे आई से, तो आई ऑलरेडी जो पोजीशन से इसका इंक्रीमेंट होकर वही रहेगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपल सेमी कॉलन का यूज़ करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि हम दोबारा इनिशियलाइज नहीं कर रहे हैं, जो ऑलरेडी है उसी को यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। और ये कंडीशन कब तक चलेगा, if I less than equal to mid I plus plus. अब क्या कर रहे हैं यहाँ पे, सेम एरे ऑफ आई, ठीक है। अगर ये कंडीशन फॉल्स हुआ तो हमें जे के लिए चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो जे के लिए हम J less than equal to end जाएगा इसका, J plus plus array of J. चलिए समझते हैं इसको। तो यहाँ हम क्या कर रहे हैं कि फर्स्ट कंडीशन में क्या हो रहा है कि ये कंडीशन ट्रू हो रहा है, ठीक है, क्योंकि जो फर्स्ट जो एरिया ऑफ आई है जीरो पोजीशन का ये लेस है 35 से, तो क्या होगा, जो इसका आई का जो पोजीशन है, जो वैल्यू है, ये स्टोर हो गया इस टेम्प्रोरी एरे के अंदर, ठीक है। आई वैल्यू क्या हो गया, इंक्रीमेंट हो गया, तो 1 हो गया, तो 1 less than equal to 0, no, condition false हो गया। जब कंडीशन फॉल्स हो गया तो हमारे एरे का वैल्यू इसमें क्या है, जीरो पोजीशन पर ट्वेंटी है, बट हमें ये इसको भी स्टोर करना है, तो ये तो हमारा ये लूप तो यहीं तक स्टॉप हो गया। इसके लिए क्या करेंगे कि ये कंडीशन यूज होगा, जे का वैल्यू क्या है, वन है, one less than equal to end, correct, end भी हमारा वन है, ठीक है। अब ये क्या कर रहा है, ये पर्टिकुलर वन का वैल्यू जो है एरे के अंदर में, इसको फिर इसके वन जो पोजीशन से वहाँ पे स्टोर कर रहा है, क्योंकि टेम्प इंडेक्स का भी वैल्यू इंक्रीमेंट हो गया है फर्स्ट के बाद, ठीक है ना। इसी के लिए हम ये पॉइंटर यूज़ किए थे, ठीक है, आई समझ में। ये एंटायर प्रोसेस होने के बाद हम क्या करेंगे कि हमें कॉपी करना होगा, क्योंकि ये पोजीशंस के बाद हमारा एरे इस तरह दिखेगा ट्वेंटी कॉमा थर्टी फाइव, ठीक है। अब इसको हमें स्टोर करने कहाँ, कॉपी करना है इस एरे के अंदर में, ठीक है। इसके लिए हम फिर से एक लॉजिक लिखेंगे, फॉर लूप लेंगे, यहाँ पे इनिशियलाइज करेंगे आई को स्टार्ट से, क्योंकि स्टार्ट में हमने चेंज नहीं किया है, वो तो जीरो में ही है इस पोजीशन में पार्टिकुलरली, ठीक है। I less than equal to कहाँ जाएगा, एंड तक, आई प्लस प्लस। यहाँ हम क्या करें, कॉपी कर रहे हैं किसके अंदर में, एरे के अंदर में। तो array of I equal to क्या, जो हमारा टेम्प्रोरी जो एरे है उसका वैल्यू हमें इसमें स्टोर करना है, ठीक है। हो गया। ये क्या करेगा, कॉपी कर दिया, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं कि copy temp array elements into original, ठीक है, कॉपी हो गया। ये हो जाने के बाद क्या होगा, हमारा एंटायर प्रोसेस ख़त्म, ठीक है। चलिए इसको पहले रन करते हैं, उसके बाद फिर से समझते हैं। तो कॉल करेंगे इसको merge sort को, पास करेंगे int array, start position zero, end position क्या होगा, int array dot length minus one, ठीक है। प्रिंट करेंगे, फॉर लूप यूज करेंगे, आई से इनिशियलाइज करेंगे, I should be less than int array dot length i plus plus int array of i। चलिए रन करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं हमारा आउटपुट एज पर एक्सपेक्टेड आ रहा है, ठीक है ना। ये सॉर्टेड फॉर्म में है, ठीक है, ठीक है। तो हम समझते हैं इसको, पॉइंटर यूज करते हैं यहाँ पे ताकि ये चीज़ आपको समझ में आ जाए। रन करेंगे डिबग मोड में, तो जैसा कि मैंने पहले बताया था कि फर्स्ट जब हम मर्ज करेंगे जब हमारा सारे एलिमेंट्स सिंगल फॉर्म में आ चुका होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि हमारा यहाँ से शुरू करते हैं, तो स्टार्ट ज़ीरो है, मिड ज़ीरो है, ठीक है, और एंड वन है, ठीक है। तो यहाँ पर जब कंडीशन चेक करेगा तो array of I less than equal to J condition true होगा। जब ट्रू होगा तो ये उस वैल्यू को, पर्टिकुलर वैल्यू को स्टोर करेगा इस न्यू जो एरे हम क्रिएट किए हैं टेम्प्रोरी इसके अंदर में। अब ये लूप से बाहर आ जाएगा क्योंकि ये कंडीशन फॉल्स होगा सेकेंड टाइम। लेकिन जैसा कि मैंने बताया था ये अभी इनिशियलाइज्ड ये पर्टिकुलर जो से फर्स्ट पोजीशंस का वैल्यू अभी स्टोर नहीं हुआ, जो हमें ये 35 को भी स्टोर करना है, ठीक है। इसके लिए हमने क्या कंडीशन यूज़ किया है, ये कंडीशन यूज़ किया है, ठीक है। तो यहाँ पर आएगा, यहाँ क्या करेगा, लूप चालू होगा जे से, J less than equal to end, correct है, ठीक है। अब ये पर्टिकुलर वैल्यू को भी स्टोर कर देगा। तो हमारा इंडेक्स किस तरह दिख रहा है, अब देखो ट्वेंटी थर्टी फाइव के फॉर्म में, ठीक है। यहाँ पर आप देखो ट्वेंटी थर्टी फाइव, अब इसको हम कॉपी कर रहे हैं, ठीक है, ओरिजिनल एलिमेंट्स के अंदर में, एरे के अंदर में, ठीक है। तो होप ये एंटायर प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो फाइनली हमारा ये आउटपुट रहा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो ज़रूर समझ में आया होगा आपको, और अगर कोई इशू है ज़रूर हमें कमेंट करके बताएँ। Thank you so much.